दोस्तों, राजस्थान कोटा के रहने वाले Amanpreet, जो कि पेशे से एक इंजीनियर है, इन्होंने अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई कंप्लीट करके इंजीनियरिंग फील्ड में जॉब ना करके एग्रीकल्चर सेक्टर में अपना खुद का एक स्टार्टअप करने के बारे में डिसाइड किया। और फिर आज से छः साल पहले यानी 2016 में इन्होंने 25 गायों के साथ में अपने डेयरी फार्मिंग का business शुरू किया। आज ये गाय के दूध से कई अलग अलग प्रोडक्ट्स को बनाकर पूरे देश भर में सेल करते हैं। इनके पास आज 300 से भी ज़्यादा गाय हैं, 150 से भी ज़्यादा लोग इनसे जुड़कर रोजगार प्राप्त कर रहे हैं और आज के टाइम में इनके business का सालाना टर्नओवर सात करोड़ से भी ज़्यादा का है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Amanpreet sir की startup story को कवर करेंगे और साथ ही इनके business model को समझेंगे और देखेंगे कि अगर आप भी इस टाइप का कोई business स्टार्ट करना चाहते हो तो किस तरीके से कर सकते हो। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखें और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को like करें, share करें, कमेंट करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की हमारी startup story. दोस्तों, 31 साल के Amanpreet sir ने 2012 में अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई कंप्लीट की और उसके बाद इन्हें कहीं जॉब के ऑफर मिले, लेकिन ये अपना खुद का डेयरी फार्मिंग का business शुरू करना चाहते थे, इसीलिए इन्होंने जॉब ना कर कर national dairy research institute Karnal से अपनी मास्टर की पढ़ाई की। अपनी मास्टर्स की पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद 2014 में ये इसराइल गए और इसराइल से आठ महीने की डेयरी फार्मिंग की ट्रेनिंग ली। यहाँ पे अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद ये इंडिया वापस आए और इंडिया में अमूल और नेस्ले जैसी कंपनियों के साथ जुड़कर कुछ टाइम तक काम किया ताकि ये इंडिया के डेयरी मार्केट को अच्छे से समझ सकें। Amanpreet sir को जब डेयरी फार्मिंग, प्रोसेसिंग और मार्केटिंग का प्रॉपर नॉलेज हो गया, उसके बाद इन्होंने अपना खुद का स्टार्टअप शुरू करने का डिसाइड किया। उसके बाद अपने दो भाई गगनप्रीत और उत्तम जोत सिंह के साथ मिलकर Gau Organics नाम से अपने स्टार्टअप को 25 गायों के साथ में इन्होंने सबसे पहले कोटा से अपने इस business को शुरू किया और सबसे पहले इन्होंने गिलोना घी के रूप में अपने पहले प्रोडक्ट को लॉन्च किया। दोस्तों, गिलोना घी गाय के दूध से निकाला जाने वाला प्योर घी होता है जो कि ट्रेडिशनल तरीके से निकाला जाता है, जिसकी मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। जब इन्होंने अपने पहले प्रोडक्ट को लॉन्च किया और अपने आसपास के लोगों को जब इस प्रोडक्ट को दिया तो ये प्रोडक्ट उन लोगों को बहुत पसंद आया और उसके बाद इन्होंने बड़े स्केल पर अपने इस प्रोडक्ट की मार्केटिंग का प्लान बनाया और अपने आसपास अपने business के आउटलेट खोले, कई रिटेलर से जुड़कर अपने प्रोडक्ट को सेल करना शुरू किया। ऑफलाइन मार्केट में एक अच्छी रिस्पॉन्स मिलने के बाद इन्होंने अपने प्रोडक्ट को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जैसे अमेजोन, फ्लिपकार्ट पर भी सेल करना स्टार्ट किया और और भी अच्छे तरीके से अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी, प्रोडक्ट की मार्केटिंग और पैकेजिंग पर ध्यान दिया। ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे एक अच्छी ग्रोथ मिलने के बाद 2019 में इन्होंने अपना खुद की वेबसाइट को लॉन्च किया। इससे इनके business को एक अलग ही बूम मिला और आज अपनी वेबसाइट से हर रोज़ लगभग 100 किलो से भी ज़्यादा घी के ऑर्डर्स को ये रिसीव करते हैं। जैसे जैसे इनका प्रोडक्शन बढ़ा, गायों की संख्या बढ़ी तो गोबर का प्रोडक्शन भी बढ़ने लगा, जो कि इनके लिए एक प्रॉब्लम बन रहा था कि इतने सारे गोबर का क्या किया जाए। और तब इनके दिमाग में एक और business idea आया। इन्होंने सोचा क्यों ना इस गाय के गोबर से केचुआ खाद को बनाया जाए और फिर इसे मार्केट में सेल किया जाए।
और फिर क्या था, इन्होंने गोबर से केचुआ खाद बनाने का प्रोसेस शुरू किया और केचुआ खाद बनाकर मार्केट में सेल करना स्टार्ट किया। यहाँ से भी इन्हें एक बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला और आज हर रोज़ लगभग तीन टन से भी ज़्यादा केचुआ खाद को ये सेल करते हैं। तो दोस्तों आइए हम देखते हैं कि इनका business बेसिकली काम कैसे करता है। तो दोस्तों आज के टाइम में Amanpreet sir के साथ उनके आसपास के लोकल सत्तर से भी ज़्यादा किसान और उनकी घर की महिलाएं इनसे जुड़ी हुई हैं। इन्होंने इन सबको घी और गोबर से खाद बनाने की ट्रेनिंग दी हुई है, जो कि इनके लिए घी और गोबर तैयार कर कर देते हैं और फिर इनकी एक टीम प्रॉपर इनकी पैकेजिंग कर कर मार्केटिंग करके इन्हें सेल करने का काम करती है। तो बेसिक सा दोस्तों इनका यही मॉडल है, ये किसानों से घी और खाद को तैयार करवाते हैं और फिर अपने वेयर हाउस में लाकर अपनी ब्रांडिंग कर कर इसे अच्छे से मार्केटिंग कर कर सेल किया करते हैं। तो आइए दोस्तों अब हम जानते हैं कि अगर आप इस टाइप का business शुरू करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों इस business को शुरू करने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है बजट। अगर आपके पास कम बजट है या फिर आप स्टार्टिंग में रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप तीन चार गायों के साथ अपना डेयरी फार्मिंग का business शुरू कर सकते हैं, जिसके लिए आपको दो से तीन लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करना होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप अपने इस business को एक बड़े स्केल पर, एक कमर्शियल लेवल पर करना चाहते हैं तो आपको दस से बारह लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करना होगा। इस business को शुरू करने के लिए डेयरी फार्मिंग का सर्टिफिकेट कोर्स से लेकर डिग्री कोर्स होता है। इसके लिए कई गवर्नमेंट और प्राइवेट इंस्टीट्यूट हैं जो कि ये कोर्स आपको करवाते हैं, जैसे national dairy research institute Karnal, Anand agriculture university Gujarat, Rajasthan agriculture university, Sanjay Gandhi institute of dairy science Patna और इस टाइप के कई ऐसे प्राइवेट और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है जो कि इसका सर्टिफिकेट और डिग्री कोर्स कराते हैं। तो आप इनसे ज्वाइन करके इस business के बारे में कंप्लीट अच्छे से डिटेल्स में जानकर अपने इस business को शुरू कर सकते हैं। और अगर आप वर्मी कंपोस्ट यानी केचुआ खाद का business शुरू करना चाहते हैं तो आप बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट में इस business को शुरू कर सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट का business शुरू करने के लिए सबसे आसान तरीका होता है बेड सिस्टम। इसमें तीन से चार फीट चौड़ा और अपनी ज़रूरत के हिसाब से लंबा बेड बनाया जाता है। बेड बनाने के बाद ज़मीन पर प्लास्टिक को बिछाया जाता है और उसके चारों ओर ईंटों से बाउंड्री बनाई जाती है। बाउंड्री के बीच में जो हमने बेड बनाया है उसमें गोबर को डाल के अच्छे से फैला दिया जाता है और फिर इसमें केचुओं को डालकर ढक दिया जाता है और साथ ही साथ इस पर रेगुलर पानी का छिड़काव भी किया जाता है। और कुछ दिनों के बाद ये आपका एक खाद बनकर तैयार हो जाता है, जिसे आप पैकेजिंग करके सेल करना शुरू कर सकते हैं। इस खाद को बनाने के लिए आपको पर के जी तीन से चार रुपये तक का कॉस्ट आता है, जो कि रिटेल काउंटर पे दस से बीस रुपये किलो तक भी सेल होता है। दोस्तों अगर आपको इन दोनों business से रिलेटेड और भी डिटेल्स में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, तो हम आपको वो जानकारी प्रोवाइड कराने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने Amanpreet sir की startup story को देखा और साथ ही इनके दोनों business model को भी समझा और देखा कि अगर आप भी इस टाइप का कोई business शुरू करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसे इंटरेस्टिंग startup story और business idea related videos के लिए हमारे यूट्यूब channel को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।